Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैकेंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है राजस्थान के सर्वाधिक निकट स्थित बंदरगाह कौन सा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग एग्जाम के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है कि राजस्थान में, राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह कौन सा है। तो कांडला बंदरगाह है गुजरात में, कच्छ के खाड़ी में है कांडला बंदरगाह है, वह राजस्थान के सर्वाधिक निकट बंदरगाह है, इसलिए ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है बारां जिले में घोड़े की नाल के आकार की पहाड़ी कहाँ पर स्थित है? ए ऑप्शन अंता के निकट, बी ऑप्शन शाहबाद के निकट, सी ऑप्शन रामगढ़ के निकट और डी ऑप्शन कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामगढ़ के निकट। बारां जिले में घोड़े की नाल की आकृति की पहाड़ी है वो रामगढ़ के निकट है, इसलिए सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है अरावली पर्वत श्रृंखला की सर्वोच्च तीन चोटियां किस जिले में हैं? अरावली पर्वत श्रृंखला है उसकी तीन जो सबसे ऊंची चोटी है उसको वो किस जिले में है? तो आपको सबसे पहले करना है सिरोही। सिरोही में गुरु शिखर है, शेर है, जरगा है, ये तीनों ही पहाड़ियां हैं वो अरावली की तीनों ऊंची चोटियां हैं जो तीनों ही सिरोही जिले में हैं। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है हर्ष की पहाड़ी किस जिले में स्थित है? हर्ष की पहाड़ी, हर्ष का जो मंदिर है वो कहाँ पर है आपको पता है सीकर जिले में है। जीण माता का और हर्ष की जो पहाड़ी है दोनों सीकर में है, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा सीकर। अगला क्वेश्चन है राजस्थान की धरातल की विशेषता नहीं है, इनमें से धरातल की विशेषता कौन सी नहीं है? ए ऑप्शन भीड़ युक्त है, बी ऑप्शन बर्फीले मैदान भाग है, सी ऑप्शन बालू का स्तूप से ढका हुआ है और डी ऑप्शन है उबड़ खाबड़ आसमान है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बर्फीले मैदानी भाग। राजस्थान के धरातल की विशेषता बर्फीले मैदान की भाग ये नहीं है, बर्फीला कहाँ पर है राजस्थान के अंदर? तो भीड़ तो है ही, बालू का स्तूप से ढका हुआ है, उबड़ खाबड़ आसमान है, आसमान है, इसलिए बर्फीला मैदान राजस्थान के अंदर आसपास ही नहीं है। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है राजस्थान राज्य में मध्यवर्ती पर्वतीय प्रदेश के संबंध में दिए गए निम्न चार तथ्यों में से सही तथ्य कौन सा है वो हमें बताना है। देखिए इस क्षेत्र में मुख्यतः निस, क्वार्टजाइट, ग्रेनाइट, शिस्ट, चूने के पत्थर की चट्टानें पाई जाती है। ठीक है, मध्यवर्ती पर्वतीय प्रदेश है उसमें ये चट्टानें पाई जाती हैं। निस, क्वार्टजाइट, ग्रेनाइट, शिस्ट, चूने के पत्थर की चट्टानें पाई जाती है। ठीक है, और दो नंबर है ये पर्वत श्रृंखला अरब सागर की दक्षिण पश्चिमी मानसून हवाओं की दिशा के समांतर है, ये भी सही है, इस तरह से है अरावली। और अगला तीन नंबर है ये पर्वतमाला पूर्वी राजस्थान में मरुस्थल के प्रसार पर रोक लगाती है, ये भी ठीक है, मरुस्थल के पर, पर, जो प्रसार है उस पर रोक लगाती है। और चार नंबर है इस भूभाग में खाद्यान्नों का उत्पादन अत्यधिक होता है, ये गलत है, खाद्यान्न नहीं है। एक दो तीन ये तीनों सही है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है आड़ावाला पर्वत राज्य के कौन से जिले में स्थित है? आड़ावल कहाँ पर है? आड़ावल किसको बोला जाता है? आड़ावल देखिए A option Udaipur, B option Bhilwara, C option Sirohi, D option Bundi. तो इसका सही आंसर हो जाएगा बूंदी।
अड़ावल पर्वत है वो बूंदी जिले में है, डी ऑप्शन सही होगा, बूंदी। अगला क्वेश्चन है, प्रतापगढ़ व आसपास का भूभाग है वह स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? प्रतापगढ़ के आसपास का जो भूभाग है वह स्थानीय रूप से किस नाम से जाना जाता है? A option Merwara, B option Bangarh, C option Kanthal, D option Sursen. तो इसका सही आंसर हो जाएगा कांठल। प्रतापगढ़ के आसपास का जो भूभाग है वह स्थानीय रूप से कांठल कहलाता है, सी ऑप्शन सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है वह जैसलमेर जिले का क्षेत्र राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना है? तो ये क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम में पूछते हैं, ग्यारह पॉइंट बाईस परसेंट है। जैसलमेर का जो क्षेत्र है, जैसलमेर जिले का क्षेत्र है वह राज्य के कुल क्षेत्र का क्षेत्रफल का ग्यारह पॉइंट बाईस परसेंट है। ग्यारह पॉइंट ग्यारह दूनी बाईस, ये आपको इस तरह से याद रखना है, ए ऑप्शन सही होगा। अगला है, राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य से मिलती है? सबसे कम पंजाब के साथ मिलती है, नवासी किलोमीटर है पंजाब की सीमा लगती है राजस्थान के साथ नवासी किलोमीटर। और सबसे ज़्यादा ये जो मध्य प्रदेश है इसकी है सोलह सौ किलोमीटर। कई बार क्वेश्चन में बता चुके हैं, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश के साथ है सोलह सौ किलोमीटर, सबसे कम नवासी किलोमीटर पंजाब के साथ लगती है राजस्थान की सीमा। अगला है सुमेलित करने वाला। एक तरफ जो राजस्थान के भौगोलिक विभाग है, दूसरी तरफ जलवायु दी गई है। उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल क्षेत्र, उसमें जलवायु कौन सी है? उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र में जलवायु है शुष्क व अत्यधिक विषम वाली। पूर्वी मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत है आर्द्र, पूर्वी मैदानी में आग में आर्द्र है और मध्यवर्ती अरावली प्रदेश में उपार्द्र है, ठीक है। दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग में अति आर्द्र है, पठारी भाग में अति आर्द्र प्रकार की जलवायु है, इसलिए सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के पूर्वी मैदानी भाग में वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? पूर्वी मैदानी भाग में, पूर्वी मैदानी भाग में राजस्थान का जो इस क्षेत्र है पूर्वी मैदानी भाग में, उसमें वर्षा लगभग कितनी होती है? पचास से अस्सी सेमी के बीच में होती है, पचास से अस्सी के बीच में वर्षा होती है राजस्थान के पूर्वी भाग में। तो ये थे आज के क्वेश्चन। इसी तरह के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर ले, इस वीडियो को लाइक कर ले, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लें। शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर लें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।